नमस्कार इंडिया नूस हरियाना पर आप देख रहे हैं न्यूस रूम लाइव और मैं हूँ आपके साथ आयूश चत्राइश लिए न्यूस रूम लाइव के शुरुवात इस वक्ति बड़ी और रहम खबर के साथ करते हैं निगाय मंत्री कमल गुपता के दरफ से बड़ा बयान दिया गया है भूपेंदर हुड़ा पर उन्होंने पलटवार किया है ये बड़ी और रहम जानकारी आप तक हम पहुँचा रहे हैं हुड़ा के पोर्टल की सरकार वाले बयान पर कमल गुपता ने ये बयान दिया है पोर्टल को कोसने से पहले उसकी कमी को भूपेंदर हुड़ा को बताना चाहिए कमल गुपता ने इस बात को कहा है और उन्होंने ये भी कहा कि आज का जो यूग है वो डिजिटलाइजेशन का है इसका लाबा कॉंग्रेस की सरकार से ज्यादा मुआफ़ा हमने अकिसानों क हो दिया है कॉंग्रेस ने जितना दस साल में मुआफ़ा नहीं दिया बीजेपी ने एक साल के अंदर दिया है तो ये बड़ा आप कह सकते हैं कि बयान निकाय मंत्री कमल गुपता के द्वारा दिया गया है और भूपेंद हुड़ा के बयान पर उन्होंने पलटवार किया ह उन्होंने कहा कि पोर्टल को कोसने से पहले भूपेंद हुड़ा को ये बताना चाहिए कि पोर्टल में क्या कमी है और आज का समय ही डिजिटलाइजेशन का है ऐसे में भूपेंद हुड़ा ये बताएं कि पोर्टल में कमी आखिर क्या है जिसके लाबा उन्होंने ये भी क पर उन्हों ने पलटवार करते हुए यह बातें कहीं है तो बड़ी और एहम जानकारी आप तक होचा रहे हैं यह बड़ा बयान दिया गया है निकाय मंत्री कमल गुपता के दौरा और भुपिंद हुड़ा पर उन्हों ने पलटवार किया है हुड़ा के पोर्टल की सरकार वाले बयान पर कमल गुपता ने यह बयान दिया है कि पोर्टल को कोसने से पहले भुपिंद हुड़ा को इसकी कमी को बताना चाहिए आज का यूग डिजिटलाइजेशन का यूग है और डिजिटलाइजेशन की वज़े से ही जो पारदर्शित उन दस जिलों में जितनी भी ULBs थी, यहनि कि अगर आज मैं इस जिले को इंकलूड करूँ, तो ग्यारा जिलों में और 47 ULBs की मैं मीटिंग दे चुका हूँ, और इस मीटिंग में हमारा जो काम करने का तरीका है, हमारे क्या-क्या प्रोजेक्ट्स हैं, क्या-क्या पाइले हो, स्विपिंग की बात हो, डोर-टो-डोर कलेक्शन की बात हो, बजट की बात हो, कि कैसे बजट को मैनेज करना चाहिए, और कैसे शहर को ब्यूटिफिकेशन करने की बात हो, इन सब बातों पर हमने रिव्यू किया है, और जहां-जहां कमिया की, उसका एहसास करमचारियो को और चेर्मेंस को करवाया है और इनको इस बात की भी एशुरेंस दिये कि जो भी सहायता उपर से होगी हम करेंगे तो इसी के रिव्यू के लिए मैंने ये मिटिंग देंगे तंतर है लोग तंतर में सब लोगों को अधिकार है अब हम जो बातें करते हैं जो डिमांड्स मान ने की होती हैं वो मानते भी हैं जो नहीं मानने की होती हैं नहीं भी मानते लेकिन फिर भी स्ट्राइक करना हरेक का डेमोक्रिटिक राइट है तो उसको हम कोई भाई फोर्स तो रोक नहीं सकते लेकिन फिर भी हमारा प्रियास रहता है वो भी हमारे छोटे भाई हैं तो परि